लोकसभा का चुनाव हुआ, महागठबंधन के नेता सब लोग सब जगह घूम रहे थे, बड़ी भीड़ जुट रहा था, उन लोग के सभा में भी भीड़ भीड़ हो रही थी और एक सीट आरजेडी नहीं जीत पाया।
अच्छा, जहाँ भीड़ होता है वहाँ वोट नहीं होता क्या?
नहीं नहीं, भीड़ वोट भी होता है, लेकिन भीड़ ही वोट होता है ऐसा कुछ नहीं होता है।
अच्छा,
भीड़ का मिजाज क्या है, अंदर में करंट क्या चल रहा है,
Mukesh Sahani लग रहा है कि कोई प्रभाव डालेंगे अगर वो गठबंधन में नहीं आते हैं तो?
अभी किसका क्या प्रभाव डालेंगे तो समय बताएगा।
क्या आने वाले दिनों में गठबंधन में भी होंगे Mukesh Sahani?
NDA में कौन कौन लोग हैं, कितना सीट पर लड़ेंगे, क्या करेंगे, सब केंद्रीय नेतृत्व और प्रांतीय प्रदेश का नेतृत्व बैठ के तय करेगा।
क्या लग रहा है कब तक ये चीज़ क्लियर हो जाएगी?
अभी ये उचित समय अभी नहीं आया है, जब उचित समय आएगा तो इस पर बातें होंगी। वो अपने बात को रखने का अधिकार है, सीट मांगने का अधिकार है, गठबंधन का दौर है, महागठबंधन है, NDA गठबंधन है। NDA का जो नैया पकड़ेगा वो ज़रूर उस पार पहुंचेगा।
लेकिन वो तो कहते हैं कि जो हमारी नाव पे चढ़ेगा वही पार पाएगा 24 में।
narendramodi की गारंटी है, उस नाव की जो सवारी करेगा वही उस पार जाएगा।
वीआईपी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Mukesh Sahani जहां जाते हैं भीड़ इकट्ठा करते हैं और हर बार कहते हैं कि जो हमारे साथ आएगा उसको 60 सीट का फायदा होगा, जो हमारे साथ नहीं आएगा उसको 60 सीट पे नुकसान होना है। वो बार-बार कहते हैं हम टिकट मांगने नहीं जाएंगे, लोग टिकट देने आएंगे। इस पे बात करने के लिए हमारे साथ भाजपा के प्रवक्ता है राकेश सिंह। क्या कहेंगे, Mukesh Sahani कह रहे हैं कि भीड़ देख रहे हैं ना कितनी भीड़ है, अगर साथ नहीं लिए तो नुकसान होगा।
देखिए, एक चीज़ तो समझना होगा कि अभी वो वक्त नहीं आया है,
अच्छा,
चुनाव का बिगुल बजेगा
हम्म,
तो उस पर बातें होंगी और सबको अपने बात को रखने का अधिकार है, सीट मांगने का अधिकार है, गठबंधन का दौर है, महागठबंधन है, NDA गठबंधन है, तो सबको अपनी बातें रखने का अधिकार है। वो सब चीज़ जो होती है सीटों का तय, NDA में कौन कौन लोग हैं, कितना सीट पर लड़ेंगे, क्या करेंगे, सब केंद्रीय नेतृत्व और प्रांतीय प्रदेश का नेतृत्व बैठ के तय करेगा। जहाँ तक सवाल है भीड़ और वोट दोनों अलग अलग होता है।
अच्छा, जहाँ भीड़ होता है वहाँ वोट नहीं होता क्या?
नहीं नहीं, भीड़ वोट भी होता है, लेकिन भीड़ ही वोट होता है ऐसा कुछ नहीं होता है।
अच्छा,
तो आपको पिछले दिनों देख रहे होंगे, लोकसभा का चुनाव हुआ, महागठबंधन के नेता सब लोग सब जगह घूम रहे थे, बड़ी भीड़ जुट रहा था, उन लोग के सभा में भी भीड़ भीड़ हो रही थी और एक सीट आरजेडी नहीं जीत पाया, एक भी सीट नहीं मिला।
अच्छा, हम्म,
तो कोई ज़रूरी नहीं है कि भीड़ वोट हो। भीड़ का मिजाज क्या है, अंदर में करंट क्या चल रहा है। वो जो छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान का चुनाव हुआ है, परिणाम भी आया, बहुत भीड़ ऐसा तो नहीं दिख रहा था कहीं, लेकिन अंदर में करंट चल रहा था, सत्ता परिवर्तन के चल रहा था।
अच्छा, हम्म,
और राजस्थान में कांग्रेस की सरकार थी, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार थी, दोनों जगह से सत्ता को उखाड़ के फेंक दिया जनता ने। और मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी और उसको फिर से प्रचंड बहुमत में सरकार बनाने का काम किया। तो जनता का मिजाज क्या कहता है, वो जनता के मिजाज को पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा।
चौबीस में क्या लग रहा है?
चौबीस में narendramodi के के लिए मोदी की गारंटी चल रहा है अभी, और ये सर चढ़ कर बोलेगा, प्रचंड बहुमत से सरकार बनने वाली है narendramodi की, कोई सामने नहीं टिकने वाला है।
अच्छा।
चुनाव के जो अभी चुनाव का रिजल्ट आया है उससे दिखने से तो लग रहा है कि देश में narendramodi की लहर फिर से चलने वाली है और ये घमंडिया गठबंधन कहीं दिखेंगे नहीं।
अच्छा, मुकेश सहनी लग रहा है कि कोई प्रभाव डालेंगे अगर वो गठबंधन में नहीं आते हैं तो?
अभी किसका क्या प्रभाव डालेंगे तो समय बताएगा।
क्या आने वाले दिनों में गठबंधन में भी होंगे मुकेश सहनी?
ये केंद्रीय नेतृत्व और प्रदेश का नेतृत्व वर्ग जो है वो तय करेगा कौन गठबंधन में होंगे, और उस समय सब बता दिया जाएगा आपको कौन गठबंधन में आएगा।
लेकिन वो बार बार कहते हैं कि जो हम टिकट मांगने नहीं जाएंगे, लोग हमें देने आएंगे, तो क्या BJP जा करके उन्हें टिकट देगी?
देखिए, कौन मांगने जाएगा, कौन टिकट देने जाएगा, समय बताएगा, वक्त बताएगा कौन किसको क्या करेगा।
अच्छा, क्या लग रहा है कब तक ये चीज़ क्लियर हो जाएगी?
अभी ये उचित समय अभी नहीं आया है, जब उचित समय आएगा तो इस पर बातें होंगी।
हम्म।
और ये चुनाव का समय आने दीजिए, चुनाव का बिगुल बजने दीजिए, और हमको पूरा भरोसा है NDA का जो नैया पकड़ेगा वो ज़रूर उस पार पहुंचेगा।
लेकिन वो तो कहते हैं कि जो हमारी नाव पे चढ़ेगा वही पार पाएगा चौबीस में।
वही तो कह रहे हैं कि समय बताएगा ना। narendramodi की गारंटी है, उस नाव की जो सवारी करेगा वही उस पार जाएगा।
चलिए, तो आप सुन रहे थे, हमारे साथ थे BJP के प्रवक्ता राकेश सिंह। इनका कहना था कि देखिए, जो मोदी की नैया पे चढ़ेगा वही पार पाएगा, क्योंकि जिस तरह से मुकेश सहनी बार बार कह रहे हैं कि जो वीआईपी पार्टी के नाव पे चढ़ेगा उसकी नैया चौबीस में पार होगी, तो इनका कहना है कि नहीं, नैया उनकी पार होगी जो BJP के नाव पे चढ़ेगा, क्योंकि मोदी की गारंटी है और चौबीस में फिर से मोदी ही आएंगे। कमलेश कुमार, Live Bihar, पटना।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।